सो हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं about vaccines, different types of vaccines. So vaccine जो है वो कौन सी कैटेगरी में आता है? It provides you active immunity, ठीक है। ये किसके दो टाइप की इम्यूनिटी होती है, तो ये कहाँ पे आता है? आपकी एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर, एक्टिव इम्यूनिटी, और वो भी आर्टिफिशियल, वो भी आर्टिफिशियल। दो टाइप की होती है, active immunity, passive immunity. Active immunity and passive immunity. Active immunity का मतलब है कि एंटीबॉडीज़ जो हैं आपकी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होती हैं। जब भी आप वैक्सीन लगाओगे, जैसे पोलियो के लिए वैक्सीन आपने लगवाई है, तो उसके एक वीक पैथोजन, यहाँ पे क्या होता है कि या तो जो आपका पैथोजन है, जो वायरस है या जो बैक्टीरिया है, उसकी या तो वीक फॉर्म या फिर उसकी किल्ड फॉर्म आपकी बॉडी के अंदर डाली जाती है। और जब आपकी बॉडी के अंदर डालेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होंगी उस पैथोजन की वीक फॉर्म के अगेंस्ट क्या होगी, एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होती हैं। तो ये हो गया आपकी एक्टिव इम्यूनिटी। पैसिव इम्यूनिटी में होता है कि जो आपकी एंटीबॉडीज़ हैं वो आपकी बॉडी के अंदर जनरेट नहीं होती है, वो रेडीमेड आपकी बॉडी के अंदर डाली जाती है। जैसे कि आपका मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ होती है, वो पहले से ही प्रिपेयर्ड होती हैं और फिर वो प्रिपेयर्ड एंटीबॉडीज़ आपकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट करी जाती है। तो पैसिव इम्यूनिटी में कोई मेमोरी रिस्पॉन्स नहीं होता, लेकिन एक्टिव इम्यूनिटी में क्या होता है, आपका मेमोरी रिस्पॉन्स क्रिएट होता है। देखो इम्यूनाइजेशन क्या होता है, हम वैक्सीन लगवाते ही क्यों हैं? जब भी आपकी बॉडी एक पैथोजेनिक एंटीजन से एक्सपोज होती है तो वो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाती है उस स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ, राइट। अब ये जो एंटीबॉडीज़ होती है ना, वो उस एंटीजन के साथ बाइंड करती है, thereby labelling them for the destruction by the white blood cells और द फेगोसाइटिक सेल्स। अब फ्यूचर में जब आपकी बॉडी दोबारा उस पैथोजन से इंटरैक्ट करेगी तो उसके पास पहले से ही क्या है, एंटीबॉडीज़ रेडी हैं उस पैथोजन से डील करने के लिए। जब मैंने आपको immunology के पहले लेक्चर्स में ये पूरे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा हुआ है कि किस तरीके से जो है एंटीबॉडी का और एंटीजन का इंटरेक्शन होता है। तो जब ऐसा होता है तो उस प्रोसेस में क्या होता है कि हमारी बॉडी जो है it is developing the immunity towards the pathogen by being directly expose to the antigen. Directly exposure होता है कहाँ पे, एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर। पैसिव में तो हम तैयार हुई बॉडी, एंटीबॉडीज़ जो है बॉडी के अंदर डाल रहे थे, लेकिन एक्टिव में हम क्या करते हैं कि एक वीक फॉर्म वैक्सीन लगाते हैं। वैक्सीन में क्या होता है, या तो वीक फॉर्म या किल फॉर्म उस पैथोजन की हम बॉडी के अंदर डाल रहे हैं, जिससे वजह से हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, इम्यून रिस्पॉन्स एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होती है। और जब आपको नेक्स्ट टाइम असली में वो इन्फेक्शन होगा तो आपकी बॉडी के अंदर पहले से ही एंटीबॉडीज़ प्रिपेयर्ड होंगी उससे फाइट करने के लिए। फॉर एग्जांपल जैसे people who are expose to chicken pox, उनको क्या हो जाती है, they gain active immunity and they will be very unlikely to ever get the same effect अगर वो सेम अगेन उसी पैथोजन से एक्सपोज होते हैं तो। तो वैक्सीन जो है वो आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर आता है, यहाँ पे मेमोरी रिस्पॉन्स जनरेट होता है, राइट। सो वैक्सीन्स जो है they are developed in lab by different methods. Typically हम क्या करते हैं कि पैथोजन को इनॉक्यूलेट कर देते हैं, which means that it is changed in some way so that it don't damage the body. ठीक है, मतलब पैथोजन को या तो हम किल कर देंगे या फिर उसको इतना वीक कर देंगे कि वो डिजीज़ कॉज ना कर सके। तो वैक्सीनेशन का मतलब होता है कि इंट्रोडक्शन ऑफ वीकन्ड और inactivated pathogens into the patient, ताकि क्या हो जाए, to provide protection against the disease. Okay, so immunization में क्या होता है कि it is the process by which the body produces antibodies against the vaccine. जो आपने वैक्सीन लगाई है वो क्या है, वीक फॉर्म है पैथोजन की, तो उसके अगेंस्ट जो हमारी एंटीबॉडी बनेंगी उसको बोलेंगे प्राइमरी रिस्पॉन्स। उसे हम क्या बोलेंगे, अपनी बॉडी का प्राइमरी रिस्पॉन्स। ठीक है, अब जब दोबारा आपको एक्चुअल इन्फेक्शन होगा तो पहले से ही हमारे पास मेमोरी रिस्पॉन्स है कि हमारे पास उस पैथोजन का मेमोरी है कि हाँ भाई इस पैथोजन ने अटैक करा था तो उसके खिलाफ तो पहले से ही हमारे पास ऑलरेडी एंटीबॉडीज़ बनी हुई हैं। तो जब दोबारा से एक्चुअल इन्फेक्शन होता है तो उसे हम बोलते हैं सेकेंडरी रिस्पॉन्स। दैट इज़ अब बॉडी जो है it has become immune to that antigen और इन्फेक्शन। आई थिंक अब आपको इसका कंसेप्ट पता चल गया होगा कि हम वैक्सीन लगा ही क्यों रहे हैं, कि कैसे किस तरीके से इम्यूनिटी बिल्ड हो रही है। तो वैक्सीन है क्या, it is a biological preparation made against a particular pathogen. और ये किसका पार्ट है, आर्टिफिशियल एक्टिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी का। किस तरीके से होता है वो मैंने अभी आपको समझाया। नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी सिक्स में एडवर्ड जेनर ने फर्स्ट वैक्सीन दी थी स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट। लुइस पास्चर 1885 इन्होंने रेबीज वैक्सीन दी थी। सो फर्स्ट जो हमारे पास वैक्सीन का टाइप है वो है किल्ड वैक्सीन। इसको हम फर्स्ट जनरेशन वैक्सीन भी बोलते हैं।
अब यहाँ पे क्या होता है कि पैथोजन को हम क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं, या तो कुछ केमिकल से या हीट से, वो देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है, पैथोजन को हम किल कर देते हैं। पैथोजन आपका बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, कोई भी जो आपका डिजीज़ कॉजिंग एजेंट है वो हमारा क्या है, पैथोजन है। तो उसको हम किल कर देते हैं। कैसे किल किया जाता है? कुछ केमिकल्स की हेल्प से या कुछ आप हीट की हेल्प से उसको किल कर सकते हो या रेडिएशंस की हेल्प से, जैसे गामा रेडिएशन, एक्स रेज, तो ऐसे रेडिएशन की हेल्प से आप उसको क्या कर सकते हो, मार सकते हो। यहाँ पे जो प्रेफरेबल होती है, सबसे बेस्ट जो तरीका है वो है गामा रेडिएशन से आप उसको एक्सपोज कर दो मारने के लिए, गामा रेडिएशन का आप यूज़ करो, क्योंकि अगर आप हीट करोगे तो उसमें जो वो पैथोजन है उसके जो एंटीजन्स हैं या उसके जो अंदर प्रोटीन्स हैं वो डीनेचर हो सकते हैं। तो गामा रेडिएशन क्या करती है, जेनेटिक सीक्वेंस को ऑल्टर करती है और ये पेनिट्रेट कर सकती है सेल के अंदर। मान लीजिए ये बैक्टीरियल या पैथोजन जो सेल है उसके अंदर ये अंदर जाके उसका जो जेनेटिक सीक्वेंस है उसको चेंज कर देती है। तो it is the best way कि अगर आपको किल करना है पैथोजन को, ओके। सो किल्ड जो पैथोजन है, अब क्योंकि वो पैथोजन मर चुका है तो वो अब डिजीज़ कॉज नहीं करेगा। सो, अब वो रेप्लिकेट नहीं करेगा होस्ट की बॉडी में, डिजीज़ कॉज नहीं करेगा, तो अब वो हार्मफुल नहीं है। एडवांटेजेस ये है कि ये ज़्यादा स्टेबल वैक्सीन है और ये सेफ़र तरीका है देन द लाइफ वैक्सीन्स के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पे हम डेड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो म्यूटेट नहीं कर सकते, वो तो पहले ही मरे हुए हैं, तो वो ना ही रेप्लिकेट करेंगे और ना ही कोई डिजीज़ कॉज कर सकते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि वो immune response, weak immune response induce करते हैं, यानी कि आप जो वैक्सीन दे रहे हो उससे इम्यून रिस्पॉन्स तो जनरेट होगा लेकिन वो वीक होगा। It will be a weak immune response, that is cell mediated immune response होता है यहाँ पर। लेकिन ये ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स को, यानी कि एंटीबॉडीज़ जो प्रोड्यूस होती हैं जिस रिस्पॉन्स में, उसको इंड्यूस नहीं कराते हैं। तो अगर आप किल्ड वैक्सीन दे रहे हो तो यहाँ पे आपको ज़्यादा डोजेस देनी पड़ेंगी, आपको क्या देनी पड़ेगी, ज़्यादा डोजेस देनी पड़ेंगी और साथ में बूस्टर डोज भी देनी पड़ेगी, राइट। और यहाँ पे एग्जाम्पल में आप क्या दोगे, पोलियो वैक्सीन, रेबीज़ की vaccine, typhoid, cholera, anthrax, hepatitis A, influenza vaccines, ठीक है। पोलियो में सल्क वैक्सीन, सल्क साइंटिस्ट का नाम है। नेक्स्ट आती है लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स। अब लाइव अटेन्यूएटेड का मतलब है यहाँ पर होल ऑर्गेनिज्म को तो यूज़ किया जा रहा है, लेकिन अब हम उसको किल नहीं करेंगे, उसको वीक कर देंगे, उसको कमज़ोर कर देंगे, इतना कमज़ोर कर देंगे कि वो डिजीज़ कॉज ना करे, लेकिन उसको मारेंगे नहीं, राइट। सो अब हम उसको इतना वीक कर देंगे कि वो पैथोजेनेसिटी जो है उसकी बहुत निगलेजिबल हो जाए कि वो कोई डिजीज़ कॉज ना कर पाए, लेकिन इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो इंड्यूस कर देगा, यानी कि वो इम्यूनोजन की तरह तो एक्ट करेगा। ओके, सो इसकी एडवांटेज क्या है कि वो स्ट्रॉन्ग इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो पैथोजन आप इंट्रोड्यूस करा रहे हो that is similar to the actual disease pathogen, इसलिए आपको लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी ये प्रोवाइड करते हैं आफ्टर ओनली वन और टू डोजेस। तो यहाँ पे डोज आपको कम देनी पड़ती है, तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है और ये दोनों ही इम्यून रिस्पॉन्स को इंड्यूस करते हैं। Cell mediated immune response and humoral immune response दोनों ही जो हैं आपके यहाँ पर जनरेट होते हैं। तो ये ज़्यादा इम्यूनोजेनिक है than killed vaccine. Okay, so they are more immunogenic than the killed vaccine. Now they should not be given to the weak immune system person. जैसे एड्स की जिसको बीमारी होती है उसका इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है, तो उनको हम इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पर्सन बोलते हैं। तो ऐसे लोगों को हम ये नहीं दे सकते, ये इसकी डिसएडवांटेज है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम पहले से ही वीक है, तो वो ज़रा सा भी कोई छोटा मोटा भी बैक्टीरिया जो है उनको इन्फेक्ट कर सकता है, उनमें डिजीज़ कॉज कर सकता है। और इनकी एक बहुत मेजर डिसएडवांटेज है कि दे मे रिवर्ट, वो रिवर्ट हो सकते हैं। अब देखो आप जो पैथोजन डाल रहे हो वो क्या डाल रहे हो, वीक करके डाल रहे हो, वो क्या डाल रहे हो, वीक करके डाल रहे हो, किल करके नहीं डाल रहे। अब हो सकता है वो वीक से स्ट्रांग हो जाए, हो सकता है वो क्या हो जाए, रिवर्ट हो जाए, यानी कि वो फिर से पैथोजेनिक हो जाए। तो ये इसकी क्या है, डिसएडवांटेज है। एग्जाम्पल आप दोगे बीसीजी, बेसिलस कैलमेटे ग्यूरिन, जो ये वैक्सीन है ये ट्यूबरक्लोसिस टीबी जो है उसके लिए ये वैक्सीन है और इसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा साल लगे थे, अराउंड आप कह सकते हो थर्टीन ईयर्स लगे थे इसको बनाने के लिए। फिर आपका पोलियो वैक्सीन में सेबिन, सेबिन साइंटिस्ट का नाम है, एमएमआर एंड येलो फीवर की वैक्सीन, इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन जो है वो किसके एग्जाम्पल हैं आपके, लाइफ अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स के। Okay, so this is mumps, measles and rubella. MMR means mumps, measles and rubella. अब आपको ये है कि हमने किल्ड वैक्सीन में पोलियो वैक्सीन जो थी वो सल्क की थी और यहाँ पर जो है सेबिन की है। ये क्या है एक बार मैं आपको बता देती हूँ। देखो पोलियो की ना दो वैक्सीन्स हैं, पोलियो की दो वैक्सीन्स हैं, एक तो है आपकी जो सल्क साइंटिस्ट ने दी थी और एक है जो सेबिन साइंटिस्ट ने दी थी। अब ये जो सल्क साइंटिस्ट ने दी थी ये डेड पोलियो वायरस, यहाँ पे इन्होंने डेड पोलियो वायरस का यूज़ करा था और सेबिन साइंटिस्ट ने लाइफ अटेन्यूएटेड वायरस का यूज़ किया था। यानी कि इसने क्या किया था, पोलियो वायरस को मार करके वैक्सीन बनाई थी और इन्होंने उसको वीक करके वैक्सीन बनाई थी। तो ये जो सल्क वाली वैक्सीन है ये हम इंजेक्शन के थ्रू इंजेक्ट करते हैं, मतलब इसको बॉडी में इंजेक्ट करते हैं, मतलब जो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो इंजेक्शन से होता है। और यहाँ पर ये जो वैक्सीन है वो ओरली दी जाती है, जो कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा है कि पोलियो की जो वैक्सीन आपको लेते वो पोलियो ड्रॉप्स जो होते हैं तो वो ओरली ली जाती है। अब यहाँ पे सेफेस्ट कौन सी है, ये वाली जो है सेफेस्ट है, इट इज़ मोर सेफ, क्योंकि ये इसमें क्या है, डेड वायरस का यूज़ किया गया है। और जैसे मैंने अभी आपको बताया लाइफ अटेन्यूएटेड में क्या हो सकता है कि वो इट कैन म्यूटेट और फिर वो स्ट्रॉन्ग भी बन सकता है और वो डिजीज़ कॉज भी कर सकता है। तो ज़्यादा सेफ बट ऐसे चांसेस कम रहते हैं, ज़्यादा सेफर आपकी डेड वाली होती है। और ये आपकी क्या करती है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को डेवलप करती है बॉडी के अंदर, और ये आपकी ह्यूमरल इम्यूनिटी जो है उसको यहाँ पर ज़्यादा डेवलप करती है। तो ये था आपका कि पोलियो की दो वैक्सीन्स हैं, एक आप लिखोगे किल्ड वैक्सीन कैटेगरी में और एक आपको लिखनी है लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स के अंदर। नेक्स्ट आती है सब यूनिट वैक्सीन। सब यूनिट वैक्सीन में हम एंटायर माइक्रोब का यूज़ नहीं करेंगे। अभी आपने दोनों में ऊपर केसेस में देखा कि हम होल ऑर्गेनिज्म का यूज़ कर रहे थे, या तो पूरे ऑर्गेनिज्म को वीक करके यूज़ कर रहे थे या पूरे ऑर्गेनिज्म को हम किल करके यूज़ कर रहे थे। लेकिन सब यूनिट वैक्सीन में हम उसका एक पार्ट यूज़ करेंगे, only a part of pathogen is used. तो उसके हम सिर्फ कुछ एंटीजन्स का यूज़ करेंगे और उसी से क्या हो जाता है, हमारा इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो जनरेट हो जाता है। तो just a part of pathogen is used, ये ज़्यादा सेफर होता है, ईजी होता है प्रोड्यूस करने के लिए भी। लेकिन यहाँ पर हमें एडजुवेंट जो है रिक्वायर्ड रहेगा। यहाँ पे they require adjuvant in order to produce a stronger protective immune response, क्योंकि जो एंटीजन है अलोन वो प्रोड्यूस नहीं कर सकता इम्यूनिटी, इसलिए आपको क्या देना पड़ेगा, एडजुवेंट देना पड़ेगा। सो एडजुवेंट्स क्या होते हैं, एडजुवेंट्स वो सब्सटेंसेस होते हैं अगर आप उनको एंटीजन्स के साथ मिक्स कर देते हो और फिर इंजेक्ट करते हो एंटीजन्स के साथ, तो वो इम्यूनोजेनेसिटी को क्या कर देते हैं, एनहेंस कर देते हैं। उस एंटीजन की इम्यूनोजेनेसिटी को क्या कर देंगे, immunogenicity means ability to induce the immune response, उसको क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, उसको एनहेंस कर देते हैं। तो इसको हम एडजुवेंट्स को हम इम्यून रिस्पॉन्स को बूस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं जब आपका एंटीजन जो है वो उसकी लो इम्यूनोजेनेसिटी है।
सो, यहाँ पर एग्जाम्पल आप दोगे डीपीटी का, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टेटनस वैक्सीन। सबसे पहला जो इसकी कैटेगरी है सब यूनिट वैक्सीन की वो है पॉलीसेकेराइड वैक्सीन्स। पॉलीसेकेराइड कुछ ऐसे पैथोजेंस होते हैं जैसे बैक्टीरिया है, उसकी जो सेल वॉल होती है वो पॉलीसेकेराइड की बनी होती है प्रोटेक्शन के लिए। तो यहाँ पर ये जो पॉलीसेकेराइड क्या होती है, आपकी शुगर मॉलिक्यूल्स होती हैं, तो इन वैक्सीन्स के अंदर शुगर मॉलिक्यूल्स का, पॉलीसेकेराइड का यूज़ किया जाता है। बट नॉर्मली ये जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं वो इम्यूनोजेनिक नहीं होते हैं, तो वो बहुत स्लो इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करेंगे और इनका स्लो एक्टिवेशन होता है। एंड uh, ये एंटीबॉडीज़ के लेवल्स को भी नहीं इंक्रीज़ करते हैं, तो यहाँ पे कोई मेमोरी क्रिएट नहीं होती है, कोई इम्यून रिस्पॉन्स की मेमोरी क्रिएट नहीं होती है। So they are linked to the carrier proteins, हम इनको कैरियर प्रोटीन्स के साथ लिंक करते हैं। तो वैसे तो ये क्या है, नॉन इम्यूनोजेनिक है, वैसे तो ये क्या है, नॉन इम्यूनोजेनिक है, these are non immunogenic. But जैसे ही आप इसको, ये ब्लू कलर का जो हमारा कैरियर प्रोटीन है इसके साथ आप बाइंड कर दोगे तो ये क्या हो जाएंगे, अब इम्यूनोजेनिक हो जाएंगे, यानी कि अब ये इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट कर सकेंगे बॉडी के अंदर। अब आपके पास जो नेक्स्ट आती है वो है कंजुगेटेड वैक्सीन्स। कंजुगेटेड में हम क्या करेंगे कि जो हमारा शुगर मॉलिक्यूल है, जो आपका यहाँ पर शुगर मॉलिक्यूल है, शुगर मॉलिक्यूल जो कि आपका पॉलीसेकेराइड है, उसको हम किसके साथ मिक्स कर देते हैं, प्रोटीन एंटीजन या फिर toxoid from the same same microbe. तो प्रोटीन मतलब पॉलीसेकेराइड जो कि हमारा शुगर है उसको हम प्रोटीन एंटीजन के साथ मिक्स करके डालेंगे। तो ये जो वैक्सीन है ये ऊपर वाली से ज़्यादा अच्छी होती है। जैसे एग्जांपल आप दे सकते हो vaccine against the Haemophilus influenzae type B. Third आपकी आती है टॉक्सॉइड वैक्सीन, जो कि इसमें सब यूनिट वैक्सीन में सबसे इम्पॉर्टेंट है टॉक्सॉइड वैक्सीन। अब टॉक्सॉइड में क्या होता है, देखो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना वो टॉक्सिन रिलीज़ करते हैं, टॉक्सिन जो रिलीज़ करते हैं और उसी से क्या होता है, डिजीज़ कॉज होती है। तो हम टॉक्सिन्स को क्या कर देते हैं, टॉक्सॉइड बना देते हैं। टॉक्सिन्स को अगर हम उसमें फॉर्मेलिन डालें, कि केमिकल डालें, तो ये जो टॉक्सिन है जो कि डिजीज़ कॉज करते हैं ये इनएक्टिवेट हो जाते हैं, इनएक्टिवेट हो जाते हैं और ये एक ऐसी फॉर्म में बदल जाते हैं which is toxoid, जो कि हार्मलेस होती है, वो डिजीज़ कॉज नहीं करती है। तो अगर आपने टॉक्सिन को फॉर्मेलिन से ट्रीट करा तो वो टॉक्सॉइड बन गए और ये जो टॉक्सॉइड है वो हार्मलेस होते हैं और फिर इसको टॉक्सॉइड फॉर्म को हम क्या करते हैं, बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं एंड आपका इम्यून रिस्पॉन्स जो है जनरेट होता है। एग्जाम्पल है आपका डिफ्थीरिया की अगेंस्ट जो वैक्सीन थी या टेटनस टॉक्सॉइड वैक्सीन जो है वो इसके अंदर आती है, और जो प्लेग की जो वैक्सीन है वो भी इसके अंदर आती है।
P L A Q U E plague जो वैक्सीन है वो भी इसके अंदर आती है। नेक्स्ट आती है आपके पास न्यूक्लिक एसिड वैक्सीन्स, यानी कि जिसमें हम आरएनए या डीएनए का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम जो आपका वायरस है या जो बैक्टीरिया है उसका जो जेनेटिक मटेरियल है उसका यूज़ करके वैक्सीन्स बनाते हैं। तो इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है, ये बहुत आसान होता है लार्ज स्केल पर मैन्युफैक्चर करना, बहुत तेज़ी से इसका आप प्रोडक्शन कर सकते हो एंड इससे जो लाइव पैथोजन है उसका जो रिस्क होता है बॉडी के अंदर जाके वो भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो सबसे पहले आपकी डीएनए प्लाज्मिड वैक्सीन्स होती हैं। अब जो बैक्टीरिया होता है, अगर आपने बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर देखा होगा तो बैक्टीरिया का एक तो जेनेटिक मटेरियल होता है और एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए होता है जिसको हम प्लाज्मिड बोलते हैं। अब हम इस प्लाज्मिड का यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं ये वैक्सीन्स बनाने के लिए। सो प्लाज्मिड जो है, प्लाज्मिड के अंदर जीन्स होते हैं जो कि एनकोड करते हैं proteins from the pathogen of interest, यानी कि जो आपका पैथोजन है उसके जीन्स उसके अंदर होते हैं। तो हम उस प्लाज्मिड को यूज़ करके वैक्सीन बनाते हैं और फिर उसको पेशेंट की बॉडी में इंट्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम्पल है avian influenza, H one N one pandemic influenza, Zika virus की वैक्सीन जो है वो भी इसी तरीके से बनाई गई थी। नेक्स्ट है आपकी M R N A vaccines. M R N A vaccines जो हैं यानी कि मैसेंजर आरएनए वैक्सीन, आपको पता है डीएनए से एमआरएनए बनता है by the process of transcription, mRNA से proteins by the process of translation. Example है जैसे vaccine against the Zika virus infection, single dose चाहिए। कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट जो आपकी वैक्सीन है वो भी एक एमआरएनए वैक्सीन डेवलप हुई थी। अब देखो हर एक जो डिजीज़ है ना उसके अगेंस्ट काफ़ी, जैसे कोविड नाइन्टीन है उसके अगेंस्ट काफ़ी सारी वैक्सीन्स है, कुछ अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स हैं, कुछ आपकी एमआरएनए वैक्सीन्स बनी बनाई गई हैं, कुछ रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन्स हैं। सो यहाँ पर जो एमआरएनए होता है, एमआरएनए जैसे आपने इंट्रोड्यूस करा बॉडी के अंदर तो वो मैसेंजर आरएनए क्या करेगा, it will instruct the cells to make the S protein found on the surface of COVID nineteen virus. अगर आप यहाँ पे तो जो कोविड नाइन्टीन वायरस होता है उसके जो एस प्रोटीन है यानी कि जो स्पाइक कोडिंग प्रोटीन है उसको बनाएगा, वो कोड कर रहा है एमआरएनए। अब उसको जो उसके सरफेस स्पाइक प्रोटीन्स हैं उसको बनवाएगा आपके होस्ट के सेल का यूज़ करके, उसकी मशीनरी को हाईजैक कर लेगा और होस्ट के सेल को ही यूज़ करेगा अपनी कॉपीज़ बनाने के लिए, जैसे नॉर्मल वायरस रेप्लिकेट करते हैं। तो होस्ट सेल क्या करेगा, वो, अ, स्पाइक प्रोटीन जो है वो जनरेट करेगा एंड इससे क्या होता है कि आपकी बॉडी के अंदर, अ, आप एंटीबॉडी जो है क्रिएट हो जाएंगी, क्योंकि मान लीजिए कि ये होस्ट सेल है, इसने क्या किया, ये इन्फेक्टेड हो गया तो इसने स्पाइक्स जो है स्पाइक प्रोटीन्स बनाने शुरू कर दिए एंड इसने अपनी सरफेस के ऊपर प्रेजेंट कर दिए। अब ये जो है पैथोजन के स्पाइक प्रोटीन्स हैं, पैथोजन के स्पाइक प्रोटीन्स ये डिस्प्ले कर रहा है, तो उससे क्या हो जाता है, इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट हो जाता है।
If later आप इन्फेक्टेड होते हो तो ये जो एंटीबॉडीज़ हैं ये क्या करती हैं, उस वायरस से फाइट करने में हेल्प करेंगी। अगला आपके पास डीएनए वैक्सीन्स। डीएनए वैक्सीन्स जैसे जो वेस्ट नाइल वायरस है उसमें से सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को आइसोलेट किया गया, उससे आरएनए बनाया गया, फिर उससे कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, फिर उसका पीसीआर करा गया उसको एम्पलीफाई करने के लिए, उसके बाद जो प्रोडक्ट आया उसको प्यूरिफाई करा गया। तो यहाँ पर अभी still it is in experimental stage. Example है इन्फ्लुएंजा की जो वैक्सीन है वो भी जो है डीएनए डीएनए का यूज़ करके बनाई जा चुकी है। अगली आपकी recombinant DNA vaccines. Recombinant DNA vaccines कैसे बनती है? आपको पता है कि जो किल्ड वैक्सीन्स थी वो आपको cell mediated immune response induce करती है, और जो एटीन्यूएटेड लाइफ वैक्सीन्स हैं वो सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स और ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स दोनों ही इंड्यूस कर रहे थे। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि आपकी जो किल्ड वैक्सीन है और जो एटीन्यूएटेड वैक्सीन्स हैं दोनों को मिक्स कर देते हैं एंड उससे क्या करते हैं हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए वैक्सीन्स बनाते हैं। जैसे आपका ये क्या है, पैथोजन का वायरुलेंस जीन है, इसको हम वेक्टर के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। दोनों को हम क्या करेंगे, यहाँ पे एंजाइम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करते हैं और फिर यहाँ पर इसको इंट्रोड्यूस कर देंगे। उसके बाद इसको हम इंट्रोड्यूस करेंगे वायरस के अंदर एंड फिर वो प्रोलिफरेट करेगा, बहुत सारे कॉपीज़ बन जाएंगे। अब ये जो नंबर ऑफ जीन्स आपके बने हैं इसको हम एडिबल वैक्सीन्स, एडिबल वैक्सीन्स जैसे कि पोटैटो या बनाना के अंदर ऐड करके उस वो एडिबल वैक्सीन्स जो है अब बनाई जा रही हैं। जैसे बनाना के अंदर हम ये जीन्स को ऐड करके फिर बनाना को खाते हैं तो उसको बोलते हैं एडिबल वैक्सीन्स। ई कोलाई के अंदर आप इंड्यूस कर सकते हो बैक्टीरिया के अंदर और फिर उसका कल्चर कर सकते हो ताकि और ज़्यादा कॉपीज़ आप बना सको, या फिर आप डायरेक्टली प्यूरिफाई करके उसको वैक्सीन के तौर पर यूज़ कर सकते हो। इसको आप इंजेक्ट कर सकते हो या फिर ओरली दे सकते हो। एग्जाम्पल है हेपेटाइटिस बी वैक्सीन और आपका ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के अगेंस्ट जो वैक्सीन है। नेक्स्ट है आपका वायरल वेक्टर्ड वैक्सीन। यहाँ पे हम क्या करते हैं, we use the harmless viruses to deliver the genetic code of target vaccines antigen to the cells of the body. यानी कि ऐसे वायरसेस जो कि हार्मलेस होते हैं जिनको हम एज अ वेक्टर के तौर पर यूज़ करते हैं, जैसे अडीनो वायरस है, अडीनो वायरस को एज अ वेक्टर के तौर पर यूज़ करा गया है, या रिट्रो वायरस है उसको हम एज अ वेक्टर की तरह यूज़ करते हैं, और ताकि जो है वो जो प्रोटीन एंटीजन वो कैरी करेंगे उससे इम्यून रिस्पॉन्स स्टिमुलेट हो सके। और ये चीपर होते हैं प्रोड्यूस करने में than the nucleic acid vaccines या सब यूनिट वैक्सीन से सस्ते होते हैं ये।
पहले आपकी कैटेगरीज में आप लिखोगे रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर वैक्सीन्स। ये जो वैक्सीन्स होती हैं ये लो पैथोजेनिक वायरसेस का यूज़ करते हैं, जैसे अडीनो वायरसेस हैं जो कि, या फिर आप ऐसे वायरसेस जो कि बहुत ज़्यादा कम डिजीज़ कॉजिंग होते हैं, उनका हम एज अ वेक्टर के तौर पर यूज़ करते हैं। ये हार्मलेस होते हैं एंड उसको हम वायरल वेक्टर के तौर पर यूज़ करेंगे। That will produce some of the proteins as disease causing virus. तो जैसे ये हम, अ, कोई वायरस है तो उस वायरस के अंदर हम इसको जो भी आपका मान लीजिए जेनेटिक मटेरियल है, किसी और वायरस का जेनेटिक मटेरियल इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया और फिर इसको क्या कर दिया, ये जो वायरस है आपका जो हार्मलेस वायरस है उसको एज अ वेक्टर के तौर पर यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, अपना प्रोड्यूस करा सकते हैं immune response. So this creates strong immune response but not for the people who are immunocompromised. जिनकी इम्यूनिटी वीक होती है आप उनके लिए ये वैक्सीन का यूज़ नहीं कर सकते हो। सिर्फ सिंगल डोज चाहिए होती है। रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर्स जो होते हैं वो देमसेल्फ हार्मलेस होते हैं। जो भी आप वायरस को एज अ वेक्टर के तौर पर यूज़ कर रहे हो, जैसे बैक्टीरियोफेज को यूज़ करा जाता है, तो वो खुद हार्मलेस होते हैं। जैसे कि वैक्सीन इबोला वायरस के अगेंस्ट बनाई गई थी। जैसे यहाँ पे देखिए डिजीज़ कॉजिंग वायरस है, ये वाला क्या है, फर्स्ट वाला जो है वो डिजीज़ कॉजिंग वायरस है और ये लो पैथोजेनिक वायरस है। तो ये इसका क्या है, ये हमने जो जीन है उसको निकाल करके इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया जो हमारा वीक पैथोजेनिक वायरस है। तो ये हमारा वेक्टर वायरस है, इसके अंदर हमने जीन इंट्रोड्यूस कर दिया एंड उसके बाद इसको इंट्रोड्यूस कराया बॉडी में, तो ये क्या करेगा, रेप्लिकेट करेगा बॉडी के अंदर एंड बहुत सारी इसकी क्या बन जाएगी, बहुत सारी बहुत सारी कॉपीज़ बन जाएगी आपकी बॉडी के अंदर। अब क्या होगा कि जो इसके एंटीजन्स हैं वो प्रेजेंट करेंगे immune cells, antigen presenting cells जो हैं इसके एंटीजन्स को प्रेजेंट करेंगे। प्रेजेंट करने के बाद इम्यून रिस्पॉन्स या फिर मेमोरी रिस्पॉन्स जो है वो जनरेट हो जाता है। I am not explaining the more detail कि किस तरीके से इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट होता है, क्योंकि मैंने पहले ही आपको immunology लेक्चर्स लिए थे, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे हर एक जो इम्यून रिस्पॉन्स है मैंने डिटेल में आपको बता रखा है, तो आप वहाँ से देख लेना किस तरीके से एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स जो हैं ये एंटीजन्स वहाँ तक कैसे पहुँचे और कैसे उन्होंने प्रेजेंट करा जिसकी वजह से इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट हुआ, तो वो आप वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास non replicating viral vector vaccines. तो ये जो वैक्सीन्स होती हैं वो सिमिलर होती है जैसे हमने ऊपर पढ़ा, लेकिन यहाँ पर ये जो हम ये वाला जो स्टेप है कि ये बॉडी के अंदर जाके रेप्लिकेट करते हैं, बहुत सारी कॉपीज़ बन जाती है, ये वाला स्टेप नेक्स्ट इसमें नहीं होगा।
सो, ये जो वैक्सीन्स होती हैं यहाँ पर जो वायरस है वो बॉडी के अंदर जाके रेप्लिकेट नहीं करता है, रेप्लिकेशन नहीं होगा। एंड, uh, आपका जो inside the body as the की वायरल रेप्लिकेशन, क्योंकि जो रेप्लिकेशन का जो जीन है वो हम उस वायरस में से डिलीट कर देते हैं, उसमें से क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं, और जब आपने वो डिलीट कर दिया तो वो रेप्लिकेशन नहीं हो पाती है। ये ज़्यादा सेफ़र होता है, बट यहाँ पर उसको ज़्यादा डोज देनी पड़ती है to for, uh, the strong immunity induce कराने के लिए। ऊपर वाले के लिए सिर्फ आपको एक ही डोज की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे देखिए ये डिजीज़ कॉजिंग वायरस है, ये लो पैथोजेनिक वायरस है, इसका जीन उठा करके हमने जो हमारा वेक्टर लो पैथोजेनिक वायरस है उसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। उसके बाद सीधा जो है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स इसको, इसके एंटीजन को प्रेजेंट करते हैं और इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो जनरेट हो जाता है। एंड यहाँ पर आप देख रहे हो कि रेप्लिकेशन वाला जो स्टेप है वो यहाँ पर नहीं हुआ है, इसलिए इनको हम नॉन रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर बोलते हैं। सो एग्जाम्पल है जैसे Oxford AstraZeneca Covid nineteen vaccine जो है वो इसी तरीके से बनाई गई थी। So this is all about the different kind of vaccines. If you like the video, do share it with your friends and don't forget to subscribe the channel for more updates. Thank you and have a wonderful day.